दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल इस्टडी विद धननजय मिस्रा पर आसा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम है धननजय मिस्रा दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे 28 अक्टूबर से संबंधित महत्वपुर्ण करेंट अफेर्स के बारे में तो आईजी इस सिरीज को इस्टार्ट करते हैं इस सिरीज का पहला कोश्चन है कि हालही में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किसान सुर्योदय योजना का सुभारंभ कहां पर किया गया है अब गुजरात में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किसान सुर्योदय योजना का सुभारंभ किया गया है यह एक क्रिसी योजना है जिसका उदेश किसानों को सिचाई के लिए सुबह पांच वजे से रात्री नो वजे तक लगभग 16 घंटा विद्दूत आपूर्ती प्रदान किया जाना है अब गुजरात में स्टार्ट किया गया है तो गुजरात के बारे में देख लेते हैं गुजरात की राजधानी गाधी नगर है गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रुपानी है गुजरात के राज्यपाल अचार्य देवरत है गुजरात में लोकसभा सीटों की संख्या 26 है राज्यसभा सीटों की संख्या 11 है बिधान सभा सीटों की संख्या 182 है और गुजरात में कुल 33 जिले है कांडला बंदरगा, गिर नेशनल पार्क और सूमनाथ मंदिर ये भी आपका गुजरात में ही इस्थित है मुंगफली का सरवाधिक उत्पादन गुजरात ही करता है आईए अगला प्रस्न देखते हैं दूसरा प्रस्न है, हालही में कहां पर भारत के पहले सैंड ड्यून पार्क और इंटरप्रिटे सेंटर को विक्सित किया जाएगा तो इसका सही उत्तर है, आपसन नमबर A, गोवा अभी हालही में यह निर्णे लिया गया है कि गोवा में भारत के पहले सेंड ड्यून पार्क और इंटर्पिटेशन सेंटर को विक्सित किया जाएगा अब गोवा में किया जाएगा तो गोवा के बारे में तेख लेते हैं गोवा की राजधानी पणजी है गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हैं गोवा के राजपाल भगत सिंग को सियारी हैं गोवा में लोक सभा सीटों की संख्या दो है राज्य सभा सीटों की संख्या एक है विधान सभा सीटों की संख्या चालिस है और गोवा में कुल द जिले हैं गोवा मांडवी नदी के तट पर इस्थित है और 19 दिसंबर को प्रतेक वर्स गोवा मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाता है आईए अगला प्रस्न देखते हैं तीसरा प्रस्न है हालही में किस देश ने नो मास्क नो सर्विस लागू किया है तो इसका सही उत्तर है आपसन नंबर सी बांगला देश अभी हालही में बांगला देश ने नो मास्क नो सर्विस का जो है कि सुभारंभ किया है इसमें किसी भी व्यक्ति को अगर वह मास्क नही पहना है तो उसको किसी भी कर्याले में प्रवेस नहीं दिया जाएगा और इसको बंगला देश ने अभी लागू कर दिया है बंगला देश की राजधानी धाका है बंगला देश की मुद्रा टका है और बरतमान में बंगला देश की प्रधान मंत्री सेख हसीना है आईए अग उत्तर है आप्सन नंबर B 24 अक्टूबर अभी हालही में 24 अक्टूबर को ITBP ने अपना 69 अस्थापना दिवस मनाया है अब ITBP ने मनाया है तो ITBP के बारे में देख लेते हैं ITBP का फूल फाम होता है इंडो तिवतियन बार्डर पुलिस ITBP का अस्थापना 24 अक्टूबर 1962 को हुआ था ITBP का हेड़क्वाटर नई दिल्ली में इस्थित है और बरतमान में ITBP के महा निदेशक सुर्जीत सिंग देशवाल हैं दोस्तों अगर आप इस वीडियो का पीडियो प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिये गए टेलीग्राम के लिंक पर क ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर इस्टाडी विद धनंजय मिस्रा सर्च करके भी आप इस ग्रूप को ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा वेल आइकन को अवस्त्य दबा लीजिएगा आइए अगला प्रस्न देखते हैं पांचवा प्रस्न है हालही में किसके द्वारा लाइफ इन मिनियेचर पर योजना का सुभारंभ किया गया है तो इसका सही उत्तर है आपसन नंबर डी प्रहलाद सिंग पटेल अभी हालही में केंद्रिय संस्कृति और पर्याटन राज मंत्री प्रहलाद सिंग पटेल के द्वारा लाइफ इन मिनियेचर पर योजना का सुभारंभ किया गया है आईए अगला प्रस्न देखते हैं छटमा प्रस्न है हालही में नाटो ने कहां पर एक नया अंतिरिक्ष केंद्र अस्थापित करने का योजना बनाया है तो इसका स अप्सन नंबर A जर्मनी अभी हालही में नाटो ने जर्मनी में एक नया अंतिरिक्ष केंद्र अस्थापित करने का योजना बनाया है और यह जर्मनी के राम इश्टीन में अस्थापित किया जाएगा नाटो के बारे में अब देख लेते हैं नाटो का फूल फाम होता है नार्थ अट्लांटिक ट्रिटी आर्गनाईजेशन नाटो का स्थापना 4 अप्रेल 1949 को हुआ था नाटो का हेड़क्वाटर ब्रुसेल्स बेल्जियम में इस्थित है और बरतमान में नाटो के हेड इस्टूर्ट पीछ है और नाटो के सदस्य देशों की संख्या 30 है आईए अगला प्रस्न देछते हैं सात्वा प्रस्न है हालही में भारत मूल के वावेल रांकालंद किस देश के नए राश्टपती बने हैं तो इसका सही उत्तर है। आपसन नंबर A, सेसेल्स, अभी हालही में भारतिय मूल के वावेल राम्ब का लावन, ये जो है कि सेसेल्स के राष्टपती बने हैं, सेसेल्स की राजधानी विक्टोरिया है, सेसेल्स की मुद्रा सेसेल्सी रुपिया है, आजिए अगला प्रस्न देखते हैं, आठमा प्रस्न है, हालही में सेमसंग के अध्यक्ष ली कुन ही का निधन हुआ है, सेमसंग किस देश की कमपनी है, तो इसका सही उत्तर है, आपसन नंबर B, दच्छिन कोरिया, अभी हालही में सेमसंग के अध्यक्ष ली कुन ही का निधन हुआ है, और सेमसंग जो है कि दच् दच्छिन कोरियाई वान है और बरतमान में दच्छिन कोरिया के राष्टपती मून जे इन है आगे अब अगला प्रस्ण देखते हैं नौवा प्रस्ण है हालही में पूर्तगाली ग्रेंड प्रिक्स 2020 का खिताब किसने जीता है तो इसका सही उत्तर है आपसन नंबर A लुईस हैमिल्टन अभी हालही में लुईस हैमिल्टन ने पूर्तगाली ग्रेंड प्रिक्स 2020 का खिताब जीत लिया है और इस खिताब में जो के खिलाडी है और Great Britain के हैं दूसरे जो है कि नंबर पर वाल्टेरी बोटास है ये भी मर्सडीज के ड्राइबर है और ये फिनलेंड के हैं और तीसरे नंबर पर मैक्स वेरिश्टपन है ये रेड बुल के खिलाडी है और ये निदरलेंड के हैं आगे अब अगला प्रस्न दे से 2 नवंबर के बीच अभी हाल ही में घोसडा किया गया है कि सतर्क्ता जागरुकता सप्ता 2020 27 अक्टूबर से 2 नवंबर के बीच मनाया जाएगा केंद्री सतर्क्ता आयोक्त का स्थापना 1964 में हुआ था इसका हेड़क्वाटर नई दिल्ली में इस्थित है और बरतमान में सतर्क्ता आयोक्त संजय को ठारी है आईए अब कल का प्रस्ण देखते हैं जिसका सही उत्तर बहुत से लोगों ने कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताया है तो कल का प्रस्ण था कि हाल ही में कहां पर माइक्रो एटियम सेवा का सुभारंभ किया गया है तो इसका सही उत्तर था आपसन नंबर सी मेघालय अभी हाल ही में मेघालय में माइक्रो एटियम सेवा का सुभारंभ किया गया है और इस प्रस्ण का सही उत्तर देने वालों का नाम इस प्रकार है रितु ओजा जी सर्वेश काजी जी रवी कांत जी संदीप जी सुसील यादव जी जितेंद्र आइए अब आज का प्रस्ण देखते हैं जिसका सही उत्तर आप लों कामेंट बाक्स में कामेंट करके बताईएगा तो आज का प्रस्ण है कि हाल ही मैं IMF में सामिल होने वाला 170 सदस्य देश कौन बना है तो इसका आपसन दिया गया है और इसका सही उत्तर आप लों दी गई जनकारी आपको असानी से समझ में आई होगी किसी प्रकार के कठिनाईयों का सामना नहीं करना पड़ा होगा ऐसे ही वीडियो प्राप्ट करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा वेल आइकन को अवस्ते दबा लीजिएगा ताकि मेरे द्वारा दी गई जितनी भी महत्वपुर्ण वीडियो की अपडेट होती है वो आप तक सही समय परोर असानी से पहुचता रहे आज के लिए इतना ही दीजिए इजाजत मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्याइब